Retro Studies में आप सभी का स्वागत है। आज हम class 10th के फर्स्ट फ्लाइट बुक से from the dairy of Anne Frank chapter पढ़ेंगे, तो आइए स्टार्ट करते हैं। इस कहानी में जो ऑथर हैं वो स्वयं Anne Frank हैं और वो बहुत स्ट्रेंज फील करती हैं और अनयूजुअल भी फील करती हैं जब उनको अपनी डायरी पे कुछ लिखना होता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि वो पहली बार डायरी राइटिंग स्टार्ट की थी। वो ऐसा महसूस करती हैं कि शायद फ्यूचर में कोई भी उनकी वो डायरी नहीं पढ़ेगा, क्योंकि वो एक छोटी सी बच्ची का एक्सपीरियंस रहेगा और वो छोटी सी बच्ची के एक्सपीरियंस को लोग डिनाई करेंगे, पढ़ेंगे नहीं। ये जो थिंकिंग उसके मन में था, उस थिंकिंग को Anne Frank ने बाहर निकाला और डिसाइड किया कि नहीं, जो भी हमारे मन के अंदर थॉट्स हैं उसको हम लिखेंगे। क्योंकि अपने इस डायरी में Anne Frank ने बताया है कि वो बहुत लोनली फील करती थी क्योंकि उनका कोई भी मित्र नहीं था जिससे वो बात कर सके। क्योंकि उनको दोस्तों की आवश्यकता थी और उस दोस्ती को एक शेप देने के लिए उन्होंने डिसाइड किया कि क्यों ना अपने डायरी से ही दोस्ती कर लिया जाए और दोस्ती डायरी से करने के बाद डायरी का नाम उसने किट्टी रखा। जो ऑथर हैं उनको ऐसा फील होता है कि paper has more patience than people. उन्होंने ऐसा इसलिए सोचा क्योंकि उनको पता है कि जो पेपर होता है उसके पास बहुत ज्यादा कैपेसिटी है कि जितने भी उनके थॉट्स रहेंगे वो किसी से शेयर नहीं कर सकेगा और उस डायरी में जो Anne Frank के थॉट रहेंगे वो किसी के पास नहीं जाएगा, क्योंकि जो डायरी के अंदर के पेजेस हैं उस पेजेस के अंदर इतना पेशेंस है कि वो किसी से कहने नहीं जाएगा। क्योंकि दोस्त उनके रहते हैं लेकिन उनको ऐसा दोस्त चाहिए जिससे कि अपनी हर बातें शेयर कर सके, क्योंकि जिस दोस्तों के साथ वो रहती थी वो उनके सच्चे दोस्त नहीं थे। वो अपनी डायरी में मेंशन करती है कि जब वो तेरह साल की थी और उनका बर्थडे था तो उनके पिताजी जो थे उनके लिए गिफ्ट के रूप में डायरी उन्होंने दिया, क्योंकि Anne Frank को उनके पिताजी बहुत प्यार करते थे। बीस जून की बात बताई जा रही है, बीस जून उन्नीस सौ बयालीस में कि उनका एनुअल एग्जाम खत्म हो जाता है और उनके पूरे क्लास के बच्चे नर्वस रहते हैं क्योंकि उनका रिजल्ट आने वाला होता है और जो ऑथर हैं वो खुद ही अनश्योर रहती है एक सब्जेक्ट को लेके जिसका नाम था मैथमेटिक्स। Anne Frank और उनकी फ्रेंड ये लोग मिलके सब बच्चों को चुप करा रही होती हैं क्योंकि वो लोग उस समय बहुत ज्यादा शोरगुल मचा रहे होते हैं। ऑथर के हिसाब से उनको लगता है कि क्वार्टर ऑफ क्लास को पास होना नहीं चाहिए क्योंकि जो क्लास में स्टूडेंट्स हैं वो सभी किसी भी अदर एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट नहीं करते हैं। एनी को ये भी याद आता है कि उनके जो मैथ के प्रोफेसर थे वो उससे बहुत ज्यादा इरिटेट हो जाया करते थे क्योंकि वो बहुत टॉकेटिव थी। क्योंकि ये इतनी टॉकेटिव थी कि उनके टीचर उनसे परेशान होके क्लास में जो पढ़ाया जाता था उसके अलावा भी उनको एक्स्ट्रा होमवर्क पनिशमेंट के रूप में दे दिया करता था। जो पहला पनिशमेंट उनको मिला था वो था चैटर बॉक्स पे ऐसे लिखने के लिए, जिसको सोच के स्वयं Anne Frank बहुत ज्यादा परेशान हो जाती हैं। वो उस टॉपिक के बारे में इमेजिन करती हैं और ये डिसाइड करती हैं कि जो टॉपिक मिला है उस पे हम बहुत बेहतरीन तरीके से प्रिपेयर करेंगे और कॉन्क्रीट आर्ग्यूमेंट इस टॉपिक पे करेंगे जो कि टॉकिंग को सपोर्ट करता हो। वो उस पनिशमेंट को इसलिए एक्सेप्ट करती थी क्योंकि उनके मन के अंदर ये था कि एक ना एक दिन वो अपने आप में सुधार लाएंगी, लेकिन वो कम्प्लीटली बात करना बंद नहीं कर पाती थी। क्योंकि जिस तरीके से वो टॉपिक मैथ्स प्रोफेसर दिया करता था उस टॉपिक पे वो बहुत अच्छे तरीके से लिख के Anne Frank लेकर स्कूल में आती थी और ये देख के प्रोफेसर एम्यूज हो जाता था। और उसके बाद फिर से उनको एक नया टॉपिक दे दिया करता था। इसलिए दे दिया करता था क्योंकि Anne Frank का नेचर नहीं बदला था, वो टॉकिंग करती ही थी। जो नेक्स्ट टॉपिक उन्होंने दिया वो था एन इनकॉरिजेबल चैटर बॉक्स, मतलब जो अनकंट्रोल है। इसका ये भी मतलब है कि कुछ ऐसी आदतें जो कि चेंज करना बहुत कठिन या मुश्किल होता है। जब ये टॉपिक उन्हें मिला तो ये भी टॉपिक Anne Frank बहुत बेहतरीन तरीके से की और उसके बाद प्रोफेसर को दिखाई। प्रोफेसर फिर चौंक गए। इसके बाद भी Anne Frank में सुधार नहीं दिखा तो फिर उन्होंने उसे एक और टॉपिक दिया, quack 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 said mistress chatterbox. और ये जो टॉपिक मिला ये भी पनिशमेंट के रूप में ही था, क्योंकि एक ही टॉपिक को बार बार लिखने की वजह से इनको अब समझ में नहीं आ रहा था कि अब आखिर में आगे क्या लिखना चाहिए, क्योंकि दो टॉपिक उन्होंने chatterbox and incorrigible chatterbox और फिर आ गया quack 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 said mistress chatterbox. ये तीन टॉपिक एक ही जैसा था, उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से लिख लिया, लेकिन अब इनका दिमाग काम करना बंद कर दिया था कि आखिर में अब क्या लिखना चाहिए। और उसके बाद वो डिसाइड करती हैं कि ये जो तीसरा टॉपिक मिला है इसको पोएम के फॉर्म में लिखेंगे, और वाकई में वो पोएम सटायर के रूप में उन्होंने लिखा और लकीली जो प्रोफेसर था उस चीज को बहुत हल्के में ले रहा था, लेकिन जब वो प्रोफेसर उस पोएम को पढ़ा तो वो पोएम वाकई में बहुत बेहतरीन था और अपने पढ़ने के बाद वो पूरे क्लास के सामने उस पोएम को रिसाइट किया। और यहाँ पे Anne Frank तो नहीं सुधरी, लेकिन प्रोफेसर Anne Frank का जो आदत था उसको शामिल कर लिया अपने अंदर और फाइनली वो भी अब टॉकेटिव हो गया। और यहाँ पे आपका ये चैप्टर समाप्त होता है। Thank you for watching. Please like, share and subscribe my channel Retro Studies.